प्रेज द लॉर्ड शालोम का आ, स्वागत करते हैं इस कार्यक्रम में। आवाज बढ़ा दीजिए। और प्रभु की हम स्तुति करते हैं। हमारा प्रभु महान और सामर्थ्य परमेश्वर है। और आज की प्रार्थना सभा में जितने भाई बहन आए आप सबका स्वागत करते हैं। और दाता यीशु पास आओ, तो इस गीत को हम गाएंगे और प्रभु का धन्यवाद करेंगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। प्रभु जी, जैसे हम प्रभु आराधना में जाते हैं, हमारी सहायता कर। आज हर एक व्यक्ति को बड़ी बरकत दे प्रभु जी, और तेरी महिमा होने दे पिता परमेश्वर। हर एक अंधकार की शक्ति को दूर कर दे प्रभु जी। हम धन्यवाद देते हैं कि पिछले रविवार को प्रभु परमेश्वर काफ़ी लोग चर्च में नहीं आ पाए थे और प्रभु बारिश के कारण वो घर में बैठे रहे प्रभु जी। लेकिन ऐसे भी विश्वासी थे कि जो गीले भीग कर चर्च में बैठे रहे और उसके बाद में वो घर गए और तूने उनको संभाला, बीमार पड़ने नहीं दिया, इसलिए हम धन्यवाद देते हैं प्रभु। हमें सहायता करके हम तुझे प्यार करें प्रभु जी, सहायता कर, आशीष दे। जैसे हम तेरे लिए गीत गाते हैं, इन गीतों पर तेरी आशीष रहे प्रभु। कल तेरा प्रभु परमेश्वर पुनरुत्थान का दिन हम मनाने जा रहे हैं प्रभु, और इसलिए प्रभु तू हमें तैयार कर। आज हम अपने आप की तैयारी करें, उपवास रखें। आज जो उपवास रखा है प्रभु, प्रार्थना करें, अपना बाइबल, अपना नोटबुक, अपना पेन, अपने गाने की किताब लेके प्रभु तैयारी करे प्रभु। और प्रभु तेरे भवन में तुझे मिलने के लिए हम तैयार होने के लिए आए हैं। जैसे आज ये तैयारी का दिन है, ये शबात प्रभु का पवित्र दिन, और प्रभु परमेश्वर तूने जो इज़राइल लोगों को शबात बनाने के लिए कहा था, वैसे ही आज हमने उपवास रखा है, प्रार्थना की प्रभु। लेकिन कल प्रभु हम सब मिलके तेरे भवन में आके जय सौ करेंगे और तेरी आराधना करेंगे। ऐसा करने के लिए कलवरी चर्च के हर एक सदस्य की सहायता कर प्रभु। आज भी जीवन नगर चर्च में जो विश्वास योग्य लोग आए प्रभु, अपना समय निकाल के अपने ऑफिस के बाद यहाँ पे आए, हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। उन्हें बहुत आशीषित कर, बड़ी बरकत दे और प्रभु तो उनको प्रतिफल दे। प्रभु यीशु के नाम से मांगते सुना कबूल कर पिता, आमेन, आमेन, आमेन। तो आइए इस गीत को हम गाएंगे, चाली गाएंगे।
आओ आओ यीशु पास आओ, वही बुलाता भी।
आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। थके मांदे उस दबे हो, मुक्ति दाता यीशु पास आओ। थके मांदे उस दबे हो, मुक्ति दाता यीशु पास आओ। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। यीशु मसीह की पुकार को सुनकर ध्यान क्यों देते नहीं? यीशु मसीह की पुकार को सुनकर ध्यान क्यों देते नहीं? जग में कितनी मुसीबत उठाते, मेहनत करते, चैन नहीं पाते। जग में कितनी मुसीबत उठाते, मेहनत करते, चैन नहीं पाते। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। आओ आओ दिन है जाता, दुनिया पर अंधेरा छाता। दिन है भाइयों गुजरा जाता, दुनिया पर अंधेरा छाता। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। काल मरी और लड़ाई देखते, तौबा क्यों करते नहीं? काल मरी और लड़ाई देखते, तौबा क्यों करते नहीं? पेशन गोइयाँ पूरी होती, वापस आते हैं सारे यहूदी।
पेशन गोइयाँ पूरी होती, वापस आते हैं सारे यहूदी। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। यीशु मसीह ने तुम्हारे लिए अपनी जान दे दी। यीशु मसीह ने तुम्हारे लिए अपनी जान दे दी। क्रूस पर चढ़कर खून बहाया, ताकि हो कफारा हमारा। क्रूस पर चढ़कर खून बहाया, ताकि हो कफारा हमारा। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। यीशु मसीह के नाम के सिवाय मुक्ति मिलती नहीं। यीशु मसीह के नाम के सिवाय मुक्ति मिलती नहीं। उसी में है पाप से रिहाई, वो ही देता है खुशी भाई। उसी में है पाप से रिहाई, वो ही देता है खुशी भाई। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। थके मांदे बोझ दबे हो, मुक्ति दाता यीशु पास आओ। थके मांदे बोझ दबे हो, मुक्ति दाता यीशु पास आओ। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। आओ आओ यीशु पास आओ, वो ही बुलाता भी। हालेलुया। ओ यीशु।
बुलाता है। धन्यवाद यीशु, तू हमें बुलाता है, तू हमें प्यार से बुलाता है। ओ तूने अपना बलिदान दिया यीशु, धन्यवाद धन्यवाद। हालेलुया। यीशु तू कहता है मेरी भेड़ मेरी आवाज पहचानती है। ओ प्रभु धन्यवाद यीशु, धन्यवाद जीवित यीशु, धन्यवाद। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। यीशु की स्तुति स्तुति, आराधना आराधना हो, तारीफ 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 महिमा। हे पिता हे पुत्र हे पवित्र आत्मा तेरी स्तुति, हे त्रिएक परमेश्वर तेरी स्तुति, तू जो है सर्वशक्तिमान है यीशु तेरी स्तुति। हे सब शक्तिमान सब ज्ञानी सब व्यापी परमेश्वर तेरी स्तुति। धन्यवाद धन्यवाद, तू ही अल्फा है तू ही ओमेगा है प्रभु जी। धन्यवाद धन्यवाद, तू ही आदि तू ही अंत है यीशु। हे सामर्थी परमेश्वर पिता धन्यवाद, राजाओं के राजा यीशु धन्यवाद। हे पवित्र आत्मा स्तुति, हे पिता पुत्र पवित्र आत्मा स्तुति स्तुति स्तुति। ओ हमारे हृदयों को झकझोर दे प्रभु। ओ stir up our hearts, O Lord. Help us heal ourselves to you, O God. ओ धन्यवाद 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 धन्यवाद। हे हमारे सामर्थी जीवित परमेश्वर, आज हम तेरी उपस्थिति में आते हैं प्रभु जी। हालेलुया। बहुत दीन और बहुत नम्र होके सामर्थी यीशु हम धन्यवाद देते हैं तेरी महान उपस्थिति के लिए जो आज हमारे बीच में है। हमारे उपवास को तूने ग्रहण किया, इसलिए हम धन्यवाद देते हैं। और आज जैसे हमने उपवास किया है प्रभु, कल की आराधना सभा के लिए प्रभु हम प्रार्थना करते हैं हर एक भाई हर एक बहन जो प्रभु जी इस सभा से जुड़ते हैं प्रभु, हर एक के हृदय को तू झकझोर दे प्रभु जी। यहाँ पे उपस्थित हम सब के हृदय को झकझोर दे प्रभु जी, अपने अभिषेक से हमें भर दे प्रभु जी। तेरा पवित्र आत्मा जोरों से मंडलाए प्यारे प्रभु जी, और तेरा पवित्र आत्मा हमें परमेश्वर पिता हालेलुया कल के लिए ओ तैयारी का आत्मा दे प्यारे यीशु जी। प्रबल इच्छा उत्पन्न कर प्रभु जी, ताकि तेरे इस पवित्र दिन को, विश्राम दिन को हम पवित्र मान सकें प्यारे यीशु जी। कोई प्रभु टीवी हमें रोकने ना पाए प्रभु, कोई भी प्रभु जी हालेलुया कोई भी ऐसी बात हमारे और तेरे प्रेम के बीच में आने ना पाए प्रभु। सहायता कर।
हो जीवित यीशु, हर एक भाई हर एक बहन को तू कलवरी कलीसिया में लेकर आ प्यारे प्रभु यीशु। हालेलुया। वो कोई भी चीज़ उन्हें तेरे प्रेम से अलग करने ना पाए प्यारे प्रभु यीशु। यस लॉर्ड, दया कर। हर एक अपॉइंटमेंट, हर एक आलस, हर एक अपॉइंटमेंट्स बंधन, डॉक्टर का बंधन यीशु का नाम से दूर हो जाए। हालेलुया। सहायता कर आज प्रभु तेरे वचन से, जैसे हम तेरे वचन पे मनन करते हैं तो हमसे बातचीत कर। इस प्रार्थना को यीशु नाम से मांगते हैं, सुन दया से कबूल कर पिता, आमेन।
आमीन। Hallelujah, thank you Jesus. प्रभु का धन्यवाद देते हैं कि हम आज के दिन के लिए प्रभु परमेश्वर के वचन को हम देखेंगे। प्रियो, अपने बाइबल को हम खोलेंगे और प्रभु परमेश्वर का वचन हम आज खाएँगे। आज प्रभु ने कलवरी चर्च के भाई बहनों को जीवन नगर चर्च में इसलिए लाया ताकि वो प्रभु के वचन का भोज करें। हालेलुया, जोर से बोलेंगे हालेलुया, हालेलुया। यस, प्रभु परमेश्वर चाहते हैं कि आप प्रभु के वचन पर, वचन का भोज करें। प्रभु ने आपको उसके वचन के भोज के लिए यहाँ पे बुलाया है और इसलिए आप यहाँ पे आए हैं। प्रभु ने चाहा इसलिए आप यहाँ पे पहुँचे। और आज हम देखेंगे मत्ती रचित सुसमाचार उसका 22 अध्याय। सिस्टर जॉली पढ़ने में अगुवाई करेगी। मत्ती रचित सुसमाचार उसका 22 अध्याय और उसके पहले वचन से लेके मैं पढ़, हम पढ़ेंगे।
इस पर यीशु फिर उनसे दृष्टांतों में कहने लगा, स्वर्ग का राज उस राजा के समान है जिसने अपने पुत्र का ब्याह किया और अपने दासों को भेजा कि नेवताहारियों को ब्याह के भोज में बुलाए, परंतु उन्होंने आना ना चाहा। फिर उसने और दासों को ये कहकर भेजा कि नेवताहारियों से कहो, देखो मैं भोज तैयार कर चुका हूँ और मेरे बैल और पले हुए पशु मारे गए हैं और सब कुछ तैयार है, ब्याह, ब्याह के भोज में आओ। परंतु वे बेपरवाही करके चल दिए, कोई अपने खेत को, कोई अपने व्यापार को। और उन्हें जो बच रहे थे उसके दासों को पकड़कर उनका अनादर किया और मार डाला। राजा ने क्रोध किया और अपनी सेना भेजकर उन हत्यारों को नाश किया और उनके नगर को फूंक दिया। तब उसने अपने दासों से कहा, ब्याह का भोज तो तैयार है, परंतु नेवताहारी योग्य न ठहरे, इसलिए चौराहों में जाओ और जितने लोग तुम्हें मिले सबको ब्याह के भोज में बुला लाओ। सो उन दासों ने सड़कों पर जाकर क्या बुरे क्या भले जितने मिले सबको इकट्ठा किया और ब्याह का घर जेवनहारों से भर गया।
प्रेज द लॉर्ड यहाँ पे लिखा है कि कैसे स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने पुत्र का ब्याह किया। उसने अपने दासों को भेजा कि नेवताहारियों को ब्याह के भोज में बुलाए। अब यहाँ पे ब्याह का भोज, ये ब्याह का भोज हो रहा है यहाँ पे। और इस ब्याह के भोज में पहले से इनविटेशन कार्ड जा चुके हैं, पहले से नेवता दिया गया है कि भाई जाओ और उनको बुलाओ कि वे परमेश्वर की इस ब्याह के जो है भोज में जाए। ब्याह का भोज उनके लिए है जो न्योताहारी है। लेकिन बाइबल में लिखा है, जब न्योताहारियों को ब्याह के भोज में बुलाया गया तो उनकी प्रतिक्रिया क्या थी? जब हमको प्रभु बुलाता है अपने पास, अपने चर्च में, अपने भवन में, तो हमारी प्रतिक्रिया क्या होती है? बहुत सारे लोग जो है वो प्रभु के भवन में आना नहीं चाहते, और बहुत सारे लोग हैं कि जो प्रभु के भवन में जो ब्याह का भोज दिया जाता है उसमें वो भाग लेना नहीं चाहते। उनको चर्च में जाना बहुत बोझ लगता है। लेकिन आज प्रभु का धन्यवाद हो आप लोगों के लिए जिन्होंने, जिनके दिल में प्रभु के लिए सच्चा प्यार है। वो ये आप लोग तो कल आने वाले भी हैं, लेकिन पता नहीं इतनी दूर दूर से आप यहाँ पे आए हो क्योंकि आपके दिल में एक लगन है, एक प्यार है। दूर से भी आए, नजदीक से भी आए, आप, आपने समय दिया, ये सबसे बड़ी बात है। और यहाँ पे लिखा है कि जब ब्याह के भोज में बुलाया गया, बहुत सारे चर्चेस में खाना खिलाया जाता है, और जब खाना खिलाया जाता है इसलिए वो जाते हैं, और वो भी जाते हैं सिर्फ खाने के टाइम पे, जब खाना परोसा जाने वाला है उसी समय पे जाते हैं। लेकिन कलवरी चर्च का ऐसा नहीं है। कलवरी चर्च में कोई भोजन परोसा जाता नहीं है, कोई समोसे बांटे नहीं जाते संडे को। लेकिन फिर भी प्रभु के जो सच्चे विश्वासी है ईमानदारी से आते हैं।
उनको सात बजे बुलाओ तो सात बजे आते हैं, साढ़े छह बजे बुलाओ तो साढ़े छह बजे भी आने के लिए तैयार हो जाएँगे, क्योंकि वे प्रभु के लोग हैं। प्रभु की लगन उनको लगी है, उसके प्रेम में वो पागल हो गए हैं। जो यीशु के प्रेम में पागल हो जाता है उसको प्रभु के भवन में आना, प्रभु की सेवा करना कभी भी बोझ नहीं लगता। अब यहाँ पे ये जो है नेवताहारी जब उनको बुलाया गया, उनके लिए कुर्सी लगाई गई, उनके लिए मेज लगाया गया, लेकिन इन लोगों ने आना ना चाहा। लिखा है नेवताहारियों को भोज में बुलाए, इसलिए दासों को भेजा गया, परंतु नेवताहारियों ने आना ना चाहा। नेवताहारियों ने आना ना चाहा। आज शनिवार की प्रार्थना में बहुतों को बुलाया गया है, लेकिन उन्होंने आना ना चाहा। उनका काम है अपना, जो भी काम है ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन कल जरूर आएँगे वो, क्योंकि आज बहुत सारे अलग-अलग काम अपने होते हैं। लेकिन इन नेवताहारियों ने ब्याह के भोज में आना ना चाहा। अ, हमारे पास्टर रॉबर्ट जयराज, उनकी बेटी की शादी थी, किम्बली, हम प्यार से उसे किम बुलाया करते थे। मेरे सामने उसका जन्म हुआ, जो है मेरे सामने जो है प्रभु ने हमारे पास्टर को आशीषित किया। इतनी सुंदर बेटी किमली। और किम को, कुम किम की जब शादी हुई तब हमको बुलाया गया। मैं पास्टर ने कहा कि पास्टर प्रदीप आप परिवार के साथ आना शादी में। मैंने कहा ठीक है, हम परिवार के साथ आएँगे। और वो एक शादी है जो मैं भूल नहीं सकता। उस शादी में ऐसे पकवान थे, नॉनवेज की ऐसी डिशेस थी, वेजिटेरियन की ऐसी डिशेस थी, बाप रे, अभी तक मैं भूला भूलता नहीं, मेरी पत्नी भी भूलती नहीं। इतनी सुंदर शादी हुई और प्रभु ने बहुत आशीषित किया। कुछ ऐसे पास्टर थे, उनको बुलाया गया था, लेकिन वो नहीं आ पाए। तो जो है उन दिनों में मैं कहने लगा यार, दो मेरे पास्टर दोस्त को मैंने कहा यार तुम क्यों नहीं आए यार, इतना अच्छा भोजन था वो, इतना आनंद आया, ऐसी शादी तो भैया मैंने देखी नहीं।
मैंने सच्चाई बताई, इतना बाप रे बाप रे बाप रे बाप रे, इतनी चीज, इतनी चीजों की भरपूरी और ऐसी, ऐसा खाना और ऐसी चीजें, बाप रे। और मैंने कहा कि वो अमेरिकन स्टाइल करा था उन्होंने, कुछ अमेरिकन स्टाइल और इंडियन स्टाइल भी, क्योंकि उसमें बहुत सारे अमेरिकन लोग भी आए थे, इंडियन लोग भी थे। तो इतना ज्यादा जो है जबरदस्त खाना, हमें तो इतना तो जो है वही चीज है, उनको बुलाया गया था लेकिन वो नहीं आ पाए। प्रियो, लिखा है कि प्रभु के ब्याह के भोज में अभी जो है जाना है हमको, हम एक दुल्हन होके जाएँगे, लेकिन बहुत सारे लोग तैयारी नहीं कर रहे, बहुत सारे लोग अपने आप को तैयार नहीं कर रहे, वे इस संसार की चीजों में ही डूबे हैं। उनको पैसा, खाना पीना, सोना, कपड़ा लत्ता, इसी में वो डूबे हैं। वो इससे उठकर ऊपर नहीं देख पा रहे। और यहां पे लिखा है कि जब दासों को भेजा कि नेवताहारियों को ब्याह के भोज में बुलाए, तब उन्होंने आना ना चाहा। उनकी प्रतिक्रिया देखो, उनकी प्रतिया, प्रतिक्रिया आठ प्रकार की प्रतिक्रिया हम देखेंगे इसी वचन में। पहली बात, आना ना चाहा। मेरी, मेरे पीछे बोलो, आना ना चाहा। यस। दूसरी बात, बेपरवाही करके चले गए वो।
बेपरवाही करके चले गए,
हाँ, तो वहां पे लिखा है कि जो है उन्होंने क्या कहा, बेपरवाही। बोली बेपरवाही।
बेपरवाही
प्रियो, चर्च के लिए कभी बेपरवाही होनी नहीं चाहिए।
नहीं चाहिए।
अपने बच्चे, अपने बड़े बुजुर्ग, अपने घर के लोग, घर को ताला लगा के हमें प्रभु के भवन में जाना है। कभी ऐसा होना नहीं चाहिए कि मैं चर्च में आना नहीं चाह रहा हूं। उन्होंने पहले, पहला पाप तो उनका यह था कि उन्होंने आना ना चाहा। दूसरा पाप यह था कि बेपरवाही करी उन्होंने प्रभु के भवन की। आज बहुत सारे लोग कलीसिया की बेपरवाही करते हैं, बेपरवाही कर दी, बेपरवाही कर दिया तो कर दिया तो कहां कर दिया, आगे क्या लिखा है, बेपरवाही करके चल दिए। तीसरी बात क्या, चल दिए। उन्होंने कहा कि मुझे ऑफिस में जाना है, मुझे, अ, क्रिकेट की टीम में खेलना है, मुझे फुटबॉल की टीम में खेलना है, आज हमारे घर में, अ, ये प्रोग्राम है, वो प्रोग्राम है, और हमारे घर में कोई लोग आए हैं, और इसलिए वे प्रभु के भवन में जाने की बजाय कहीं और चल दिए। लिखा है बेपरवाही करके चल दिए। ऐसे नहीं चल गए, कैसे चल दिए वो? बेपरवाही करके चल दिए। और ये प्रभु को अच्छा नहीं लगता। जब प्रभु की कलीसिया का समय होता है, जब चर्च में आने का समय होता है, तो बहुत सारे लोग जो है आना नहीं चाहते, पहली बात। दूसरी बात, बेपरवाही करते हैं। तीसरी बात, चल देते हैं। चौथी बात यहां पे लिखा है कि चल दिए, कोई अपने खेत को, कोई अपने व्यापार को, तो बहाने बनाते हैं। काय का बहाना? चौथा, चौथी बात कौन सी? खेत का बहाना। पांचवी बात कौन सी? व्यापार का बहाना। आजकल बहुत सारे लोग चर्च में ना आने के लिए इतने सुंदर बहाने देते हैं पास्टर को। पास्टर तो शांत रह जाते हैं, लेकिन प्रभु को क्या बताओगे? प्रभु कहेगा तुम मुझसे प्यार करते थे। आज हम चर्च में जाते, पास्टर के लिए नहीं जाते, प्रभु के लिए जाते। तो यहां पे वो क्या कहते हैं, उन्होंने जो है क्या कर दिया, बहाना बना दिया। पांचवी बात क्या है, जो है बहाने। हाँ, खेत का बहाना और व्यापार का बहाना, पांच बात हो गए। छठवीं बात, उस जो दास थे गए थे उनको बुलाने के लिए, उनको उन्होंने क्या कर लिया, पकड़ लिया। क्या रे, हैं, क्या रे, चर्च में बुलाते हैं, उनको पकड़ लिया। सातवीं बात, उनका अनादर किया। मैं पढ़ रहा हूं छठवें वचन में, पकड़ लिया, सिर्फ पकड़ा नहीं लेकिन अनादर किया। इनको क्यों पकड़ा भाई, बताओ क्यों पकड़ा इनको? ये तो भैया उनको भोजन देने के लिए जा गए थे, भैया तुम्हारा जो है पार्टी के लिए बुलाया, पार्टी के लिए बुलाया। अरे हम तो हमेशा कहते हैं तुम्हारी पार्टी ड्यू है, तुम्हारी पार्टी ड्यू है, अभी पार्टी देनी पड़ेगी, है तुमने आईफोन ले लिया। और वो क्या करते, पार्टी देते नहीं है। कोई लोग देते हैं, कोई लोग नहीं देते। और वो क्या होता है कि जो है उन्होंने अभी किसी को भाई चलो तुम्हारी पार्टी आ जाओ, आ जाओ, पार्टी, पार्टी के लिए बुलाया, पार्टी के लिए। अब उसी को पकड़ लिया जिसने पार्टी के लिए बुलाया। बताओ, जिसने भोज के लिए बुलाया है उसी को पकड़ लिया। पकड़ा नहीं, सिर्फ उसका अनादर किया।
आजकल बहुत सारी चीजें ऐसी हो रही है, प्रभु के लोगों का अनादर हो रहा है। प्रभु के लोग जो है वो आशीषित, वो सेवकाई के लिए उनका मन होता है, लेकिन वो गलत तरीके से परमेश्वर के दासों को लेते हैं। परमेश्वर के दास कहते हैं कि आओ चर्च में, और वे उसे पकड़ते हैं, उसे अनादर करते हैं। और जो है, अ, आठवीं बात क्या है, उसको मार भी डाला। तो ऐसे लोग हैं। और इसलिए प्रभु कहते हैं कि नेवताहारी योग्य नहीं थे, नेवताहारी योग्य ना ठहरे। जिनको प्रभु के भवन में बुलाया गया है, जिनको ब्याह के भोज में बुलाया गया है, वो नेवतेहारी योग्य नहीं है। जिनको चर्च में बुलाया गया है वे लोग योग्य नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके पास बहुत सारे बहाने हैं। उनको परमेश्वर के दासों को पकड़ना है, अनादर करना है, मार भी डालना है। उनके अंदर जलन है, कुड़न है, विरोध है। बाप रे। लेकिन परमेश्वर क्या करता है? यहाँ पे लिखा है कि तो क्या करता है राजा? क्या करता है? राजा ने क्रोध किया, अपनी सेना भेजकर उन हत्यारों को नाश किया और उस नगर को फूंक दिया। एक दिन आएगा कि उनको फूका जाएगा। एक दिन आएगा कि उनको फूका जाएगा, उनको नाश किया जाएगा, उनके नगर को फूका जाएगा। अगर हम प्रभु के मार्गों में नहीं चलते, अगर हम प्रभु के रास्ते में नहीं चलते, तो परमेश्वर यहोवा राजा क्रोधित हो जाएगा और राजा क्रोधित होकर उनको फूंक देगा, नाश करेगा। बाप रे। तब राजा ने अपने दासों से कहा, ब्याह का भोज तो तैयार है, परंतु नेवताहारी योग्य ना ठहरे। हमारे सिस्टर रूली वर्गीस के पापा, क्या नाम था, और वो पास्टर थे, पास्टर दास। और उनको उनके गाँव में, अ, डाल्टनगंज, मेरे ख्याल से था, डाल्टनगंज में उनकी, उनकी जो है बच्चे की शादी हुई, उनकी शादी हुई, उनके लोगों की शादी हुई। तो उन्होंने सारे गाँव को निमंत्रण भेजा कि भाई आ जाओ बाबा, हमारे बच्चों की शादी है। हाँ हाँ आएँगे ना, आएँगे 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 आएँगे। पता नहीं कितने सारे गाँव का खाना बनाया। लेकिन ये पास्टर थे, और इनके विरोध में सारा गाँव था, तो गाँव का कोई भी व्यक्ति खाना खाने के लिए नहीं आया। इतना दुख लगा उनको। उन्होंने खाना जो है दे दिया, जिनको चाहिए उनको दे दिया, भरपूर दे दिया। और जो बच गया था वो गड्ढा खोद कर डाल के खत्म, खाद बन गया वो। वो पास्टर मुझे बता रहे थे, बड़ा दुख की जो है भावना उनके मन में। उन्होंने मुझे बताया, पहले पास्टर ऐसे ऐसा मेरे साथ हुआ, हमारे साथ हुआ, मसीह लोगों के साथ हुआ। प्रभु यीशु ने कहा कि मेरे कारण लोग तुम्हें सताएँगे, तुच्छ जानेंगे, बुरा ना मानना, आनंदित होना कि स्वर्ग में तुम्हारा प्रतिफल बड़ा है। आज ये पास्टर स्वर्ग में गए हैं, पास्टर विजय दास, और वहाँ पे परमेश्वर की वो आराधना कर रहे होंगे। तो बाइबल में राजा कहता है कि नेवताहारी योग्य ना ठहरे। इस राजा ने अपने पुत्र का ब्याह किया और इस राजा ने अपने पुत्र का ब्याह करने के बाद में ये नेवताहारी वहाँ पे नहीं पहुँचे। हम देखते हैं कि चर्च कितनी महत्वपूर्ण बात है। कल हम प्रभु के भवन में जाएँगे, काय के लिए? प्रभु का भोज खाने के लिए, प्रभु का वचन की रोटी तोड़ने के लिए हम जाएँगे। हम प्रभु का वचन सब मिलके खाएँगे, हम प्रभु के वचन में अध्ययन करेंगे। लेकिन कुछ लोग आना नहीं, उन्होंने आना ना चाहा। फिर उनकी प्रति क्या बेपरवाही कर रहे, छोड़ो, बेपरवाही कर दिया। तीसरी बात, चल दिए। चौथी बात, कहाँ, कौन सा बहाना? खेत का बहाना। पांचवी बात, व्यापार का बहाना, मुझे दुकान खोलना है, मुझे ड्यूटी पे जाना है। पांचवी बात, व्यापार का बहाना, खेत का बहाना, नौकरी का बहाना। और उन लोगों ने क्या किया, इतने दुष्ट लोग थे वे, उन्होंने परमेश्वर के दासों को, सेवकों को क्या कर लिया, पकड़ लिया। पकड़ के क्या कर दिया, उनका अनादर कर दिया। अनादर करके क्या कर दिया, मार दिया। ये आठ प्र-, प्रकार की प्रतिक्रिया है। जब कोई राजा अपने बेटे के ब्याह के भोज में उनको बुलाता है और उसकी प्रतिक्रिया, ये आठ प्रकार की प्रतिक्रिया इन नेवताहारियों की थी। और उसके बाद में राजा की क्या प्रतिक्रिया हुई?
उसने तो उसको मार दिया, हत्यारों को मार दिया, नगर को फूक दिया। नगर को फूक दिया मतलब वो हत्यारे भी मर गए और उनके बच्चे, माता पिता, भाई बहन, नगर को ही फूक लिया पूरा। परमेश्वर के लोगों, प्रभु अपनी कलीसिया बना रहा है। कल प्रभु ने आपको कहाँ बुलाया है? ब्याह के भोज में, प्रभु के वचन के भोज में बुलाया है। ये तो ब्याह का भोज था, कल प्रभु के वचन का भोज होगा। कल प्रभु यीशु के बलिदान की ताकत और बलिदान को स्मरण करके हम आराधना करने वाले हैं। प्रभु की कलीसिया में हम कल शामिल होने वाले हैं। किसने बुलाया है चर्च में? प्रभु यीशु स्वयं बुलाता है। प्रभु यीशु मसीह स्वयं वायदा करता है कि जहाँ दो या तीन कलीसिया के रूप में मेरे नाम से तुम इकट्ठे होंगे, जीवन नगर कलवरी चर्च में या तो साउथ एक्सटेंशन कलवरी चर्च में, तो मैं तुम्हारे बीच में रहूँगा, मैं तुम्हारे पास आऊँगा। लेकिन कुछ लोग क्या कहते हैं, आने के लिए मना किया। कुछ लोगों ने मना किया, कुछ लोगों ने बेपरवाही करी, कुछ लोगों ने जो है बहुत गलत गलत काम किया, चल दिए। अरे हमने आते, हमें तो अपना बिजनेस पकड़ना है, शॉप खोलेंगे हम कल, हमारी शॉप खोलेंगे, मेरे बॉस ने बुलाया है इसलिए मैं नहीं आ पाऊँगा, पास्टर बॉस ने बुलाया है। कोई जो है दर्द का बहाना लेता है, पास्टर पेट बहुत दर्द कर रहा है। सोमवार को मैं पूछता हूँ, ब्रदर काम को गए थे क्या? हाँ पास्टर गया था, क्या करे फिर अब बॉस तो, तो, तो छुट्टी डाल देंगे ना, वो वो गैर हाजिरी कर देंगे, एब्सेंटी लगा देंगे। और चर्च में, चर्च में तो चलता है ना, चर्च में तो चलता है। चलेगा क्या ऐसा? ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। प्रभु के राज्य में ऐसा नहीं चलेगा। इसलिए हमें प्रभु के भवन में जाने के लिए बहुत ज्यादा जो है परवाह करना चाहिए, बेपरवाह नहीं, परवाह करना चाहिए कि मैं टाइम पे जाऊँ प्रभु के भवन में, प्रभु के भवन में टाइम पे जाऊँगा। बहुत सारे लोग जो विश्वासी है, इस दुनिया के बहुत सारे लोग विश्वासी है, और वो विश्वासी एक्चुअली प्रभु यीशु मसीह आए थे किसके लिए पता है ना? सिर्फ इजराइल लोगों के लिए आए थे। प्रभु यीशु मसीह के मुँह से ये शब्द निकले थे कि जो है जो इजराइल के बच्चों के लिए मैं आया हूँ, उनकी रोटी लेके मैं कुत्तों को थोड़ी ना दूँ।
तो इज़राइल लोगों के लिए प्रभु यीशु मसीह आया था, लेकिन प्रभु यीशु मसीह की एक कृपा हुई कि हम जो अन्य जाति के लोग हैं, हमारे ऊपर कृपा हो गई कि हम भी आज आत्मिक इज़राइल कहलाए जाए। और बाइबल में क्या लिखा है? लूका तेरह अध्याय का उनतीस वचन बाइबल में लिखा है। कुछ लोग होंगे, बल्कि सत्ताईस वचन से सिस्टर जॉली पढ़िए आप।
परंतु वो कहेगा, मैं तुमसे कहता हूँ, मैं नहीं जानता तुम कहाँ से हो। हे कुकर्म करने वालों, तुम सब मुझसे दूर हो। वहाँ रोना और दांत पीसना होगा जब तुम इब्राहिम और इसहाक और याकूब और सब भविष्यवक्ताओं को परमेश्वर के राज में बैठे और अपने आप को बाहर निकाले हुए देखोगे, और पूर्व और पश्चिम, उत्तर और दक्षिण से लोग आकर परमेश्वर के राज के भोज में भागी होंगे।
आमीन। परमेश्वर के राज्य के, लिखा है, परमेश्वर के राज्य के भोज में भागी होंगे। आज हम अगर हम कलीसिया में नहीं जा सकते तो परमेश्वर के राज्य के भागी कैसे होंगे? यहाँ पे लिखा है कि पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण से लोग आकर परमेश्वर के राज्य के भोज में भागी होंगे। ये पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण किसके है पता है? इज़राइल के पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण से। मतलब अन्य जाति के लोग भी इस प्रभु के रा-, परमेश्वर के राज्य के भोज के भागी होने वाले हैं। उसमें भारत देश भी आ जाता है, उसमें दिल्ली भी आ जाता है, उसमें आप और मैं भी आ जाते हैं। परमेश्वर के राज्य के भोज के भागी होना है तो आज चर्च में जाने की आवश्यकता है, बहुत ज्यादा आवश्यकता है। लेकिन कुछ लोग तो वहाँ पे होंगे नहीं। कुछ इजरायली लोग तो प्रभु कहेगा, है कुकर्म करने वालों, तुम मुझ, मुझसे क्या हो जाओ, दूर हो जाओ। अरे प्रभु प्रभु हमने तेरे नाम से दुष्ट आत्माएँ निकाली, तेरे नाम से मुर्दों जो है मुर्दों को भी जिलाया, तेरे नाम से पता नहीं क्या क्या किया, दुष्ट आत्मा को निकाला, चमत्कार किए, चंगाई दी। प्रभु कहेगा मैं तुम्हें नहीं पहचानता। मैं तुम्हें इसलिए नहीं पहचानता, तुमने चर्च में बेपरवाही करी, तुमने कलीसिया को इज्जत से और गंभीरता से नहीं लिया, इसलिए मैं तुम्हें नहीं पहचानता। लेकिन जो अन्य जाति के लोग हैं वे इस परमेश्वर के राज्य के भोज में भागी होंगे। तो जैसे आप अपने ऑफिस के लिए कितनी जिम्मेदारी से जाते हो, बताना नहीं पड़ता कि जल्दी जाके वहाँ पे बैठना है, बहुत जल्दी जाते हैं वहाँ पे, पाँच मिनट पहले जाते हैं।
और चर्च में आधा घंटा लेट, ऑफिस में दस मिनट पहले। प्रियो, ये परमेश्वर देखता नहीं है क्या? परमेश्वर देखता है। तो आप प्रभु के लिए योग्य ईमानदार रहेंगे तो प्रभु परमेश्वर के राज्य के भोज में आप भागी होने वाले हैं। Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. एक और भोज के बारे में देखेंगे जल्दी जल्दी हम। लूका उसका चौदह अध्याय और उसके सोलह वचन से लेकर हम पढ़ेंगे इक्कीस वचन तक, बल्कि तेईस वचन तक पढ़ेंगे।
उसने उससे कहा, किसी मनुष्य ने बड़ी जेवनार की और बहुतों को बुलाया। जब भोजन तैयार हो गया तो उसने अपने दास के हाथ नेवताहारियों को कहला भेजा कि आओ, अब भोजन तैयार है। पर वे सब के सब क्षमा मांगने लगे। पहले ने उससे कहा, मैंने खेत मोल लिया है और अवश्य है कि उसे देखूँ, मैं तुझसे विनती करता हूँ, मुझे क्षमा करा दे। वो दूसरे ने कहा, मैंने पाँच जोड़े बैल मोल लिए हैं और उन्हें परखने जाता हूँ, मैं तुझसे विनती करता हूँ, मुझे क्षमा कर दे। एक और ने कहा, मैंने ब्याह किया है, इसलिए मैं नहीं आ सकता। उस दास ने आकर अपने स्वामी को ये बातें कह सुनाई। तब घर के स्वामी ने क्रोध में आकर अपने दास से कहा, नगर के बाजारों और गलियों में तुरंत जाकर कंगालों, टुंडों, लंगड़ों और अंधों को यहाँ ले आओ। दास ने फिर कहा, हे स्वामी, जैसे तूने कहा था वैसे ही किया गया है, फिर भी जगह है। स्वामी।
ओ, क्यों? क्योंकि जो है ये भोज खाना है। Hallelujah, hallelujah. यहाँ पे दूसरी बार, अब यहाँ पे इनके बहाने अलग थे, ये थोड़े से सोफिस्टिकेटेड न्योतारी थे, <laughs> थोड़े सोफिस्टिकेटेड न्योतारी, डिप्लोमेट न्योतारी थे। इन लोगों ने मारा पकड़ा, मारा कुछ नहीं करा। इन्होंने कहा सॉरी यार, है सॉरी, ए भैया सॉरी, हाँ आप जो है उनको बोल देना सॉरी हमारी ओर से। क्यों? अभी भी शादी करी, हनीमून जाना है यार, ऋषिकेश जाना है अभी जो है, क्या कर रहे यार, अभी नहीं जा सकता मैं। कोई कह रहा है कि मैंने क्या करा है, पाँच बैली जोड़ जोड़ी जो है, पाँच जोड़ी बैल ले लिए मैंने, पाँच जोड़ी बैल ले लिया, बाप रे, तो इसलिए नहीं आ पा रहा हूं। किसने क्या कहा? मैंने खेत खरीद लिया है इसलिए नहीं आ रहा हूं। ये बहाने कितने अच्छे अच्छे हैं उनके। अगर प्रभु वो पाँच बैल जोड़ी निकाल ले तो अगर वो शादी का जो है तलाक हो जाए तो, अगर वो खेत जो मिल गया है वो निकाल ले प्रभु तो चलेगा क्या? तुम प्रभु के भवन में आने के लिए बहाने बनाते हो, ये परमेश्वर को अच्छा लगता नहीं। सोफिस्टिकेटेड और डिप्लोमेट मत बनो। सॉरी सॉरी पास्टर है, सॉरी इस बार, सॉरी है इस बार, सॉरी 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 है। अरे पास्टर तुम्हें भीख थोड़ी मांग रहे हैं चर्च आने की, तुम्हें आना है आओ, नहीं आना मत आओ। तुम्हारा हिसाब किताब परमेश्वर देखेगा। हम तो भाई सबको बुलाते हैं, आओ आओ जगह के सब लोगों को यीशु बुलाता है। यीशु बुलाता है इसलिए हम बुलाते हैं। यीशु नहीं बुलाता तो हम भी नहीं बुलाते। यीशु ने बुलाया है, दो या तीन उसके नाम से इकट्ठे हो, आराधना करो, प्रभु की स्तुति करो, उसके बलिदान को याद करो। लेकिन लोग क्षमाएँ मांगने लगते हैं। पास्टर पूछते हैं, हाँ ब्रदर क्या हो गया था? अरे ब्रदर सॉरी सॉरी है, मैं क्षमा माँगता हूँ। क्या हो गया? वो ना गाड़ी, गाड़ी पंचर हो गई थी, फिर लगा दिया पंचर। फिर हमने कहा कि अब क्या जाना है, बाप रे क्यों, अगली सभा में आओ ना। कहा हमने कहा अब क्यों जाना है। फिर बहुत लोग कहते हैं पास्टर मैं आया भी निकला भी, वो गाड़ी बक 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 कर रही थी ऐसे। फिर मैं लौट के आया, फिर घर में आके बैठ गया, सो गया। फिर मैंने कहा कि जाओ ये गाड़ी ऐसे कर रही है, गलती किसकी है? गाड़ी की गलती है। यानी कि मैं जो है अगर वहाँ पे अगर वो कहीं ड्यूटी जा रहे होंगे तो तुरंत जो है मैकेनिक है भैया जल्दी जल्दी अब ड्यूटी जाना है, मेरा बॉस चिल्लाएगा, जल्दी कर ले फटाफट, क्या करना है। लेकिन चर्च में जा रहे थे ना, इसलिए गाड़ी बक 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 कर रही थी। फिर मैं फिर से लौटा ली। एक ब्रदर ने मुझे पिछले संडे को कहा, पास्टर मैं तैयार भी हो गया था, मैंने जूते पहने, मैंने, मैंने शर्ट पहना, मैंने पैंट पहनी। बोले भैया पहनते हो सही बात है। तो फिर मेरी पत्नी उठ ही नहीं रही थी, पलंग पे बैठ गया मैं, उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ, वो पत्नी उठ ही नहीं रही। फिर, फिर क्या पास्टर मुझे ड्यूटी जानी थी, फिर मैं चला गया ड्यूटी। फिर आपकी पत्नी वो तो आ गई अपने टाइम पे। पहले भैया फिर तुम भी क्यों नहीं आते जल्दी, तुम अपने टाइम पे आओ ना सुबह सात बजे की, साढ़े सात, साढ़े छह बजे की सभा में। नहीं नहीं पास्टर अभी अगली बार तो मैं ऐसे करूँगा, अगली बार तो ऐसे करूँगा। कैसे करूँगा? ऐसे करूँगा। कैसे? कपड़े पहनूँगा, जूते पहनूँगा, फिर से बिस्तर पे बैठूँगा, ए उठना का, ए उठना, अगली बार मैं ऐसे करूँगा। अरे भाई ऐसा मत करो, चर्च जाओ भाई, चर्च जाओ। <laughs> तो बहुत सारे लोग क्षमा मांगते हैं मुझको, पास्टर सॉरी सॉरी पिछली बार नहीं आ पाए। मैंने मुझे सॉरी बोल रहे हो, परमेश्वर को सॉरी बोलो। जब तुम चर्च में नहीं आते तुम्हारी गैर हाजिरी स्वर्ग में लगती है। स्वर्ग में प्रभु तुम्हें देखता है। ये मत कहना मैंने जूते भी पहने, जुराब भी पहने, पैंट भी पहनी और शर्ट भी पहने। अबे टाई भी पहन लेता भाई। <laughs> बड़ा दुख, बड़ा दुख लगता है जब ये बातें मुझे बोलते हैं लोग, मुझे बड़ा दुख लगता है कि कैसे बोल रही है सब बात। मैंने जूते भी पहने, फिर मैं बिस्तर पे जाके बैठा, मैं उठा रहा हूं उसको, उठ जा उठ जा, उठ ही नहीं रही। फिर, फिर वो, वो अपने टाइम पे आ गई चर्च, मैं तो चला गया फिर अपने जॉब पे। यस, उसने कहा कि अभी आठ बजे के मैं क्या जा रहा है अभी, तो मैं जाऊंगा अपने जॉब पे। तो ये चीजें है, नेवता हारी हो, प्रभु आपको देख रहा है, प्रभु देख रहा है कि आपके मन में क्या चीज है प्रियो। <laughs> तो इसलिए बाइबल में लिखा है कि क्या किया उन्होंने, क्षमा मांगने लगे, कोई पकड़ा नहीं, अनादर नहीं किया, मारा पीटा कुछ नहीं किया, माफी मांगी, सॉरी सॉरी है, सॉरी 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 कहने से स्वर्ग में नहीं जाओगे जी, आना पड़ेगा चर्च में। कहने किसी ने कहा बैल पांच बैल जोड़ी ली है, किसी ने कहा ब्याह लिया है। पहले तो बड़ी प्रार्थना कर रहे थे, प्रभु शादी होने दे, शादी होने दे, शादी होने दे, दोनों मिलके सेवा करेंगे, दोनों मिलके सेवा करेंगे। अब क्या हुआ? प्रभु बैल मिलने दे, बैल मिलने दे, बैल मिलने दे, चर्च में आऊंगा, चर्च में आऊंगा। अब क्या हुआ? प्रभु खेत मिलने दे, खेत मिलने दे, खेत मिलने दे, खेत मिलेंगे तो चर्च में आऊंगा। अब क्या हुआ? अच्छी नौकरी मिलने दे, नौकरी मिलने दे, नौकरी मिलने दे। अभी नौकरी मिलने तो क्या हुआ? प्रभु दुकान खोल ले, दुकान खुलवा, दुकान खुलवा, मेरा बिजनेस खुलवा दे, खुलवा दे, खुलवा दे। अरे अब क्या हुआ? क्या प्रभु निकाल लेंगे आप आपके हाथ से बस? अब क्या चाहते हैं कि आप कि प्रभु आपके हाथ से निकाले? नहीं ना। तो प्रभु की इज्जत प्रभु को दो। हालेलुया। प्रियो, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस आराधना का महत्व अभी तक आप समझ नहीं पाए, कलीसिया के लोग समझ नहीं पाए आराधना का महत्व। यूपी में और कुछ कुछ जगह पे वो विरोध करने वाले आते हैं, लाठियां मारते हैं, लेकिन अगले संडे फिर से वो लोग चर्च में जाते हैं, लाठियां मारते हैं वो लोग, सर फटवा फा, फा, फाड़ दिए बहुतों के, लेकिन रविवार को जाना उन लोगों ने बंद नहीं किया। प्रियो, चाइना में कुछ विश्वासी है, एक जेल में उन्होंने कहा कि दस साल या सात साल तक जो है वो बंदा जेल में था क्योंकि उसने यीशु को प्रचार कर रहा था। और वो कह रहा है कि मैं दस साल या सात साल पता नहीं उतने साल तक जो है मैं कैसा जिया पता है? बोले हाँ कैसे? बाइबल का एक पन्ना मेरे हाथ में आया था, रात दिन वही पन्ना पढ़ता था और रात दिन हम विश्वासी जेल में वही पन्ना पढ़ते थे, उसी पर हम जिए। वो सात या दस साल तक वहीं पे जेल में रहे और परमेश्वर ने उनको आजाद किया। आज वो प्रभु की सेवकाई करते हैं, उस पन्ने के लिए प्रभु का धन्यवाद करते हैं। उस समय कोई आराधना के लिए नहीं, कोई कुछ नहीं। सोचिए दस साल सात साल वो जेल में रह के प्रार्थना करते रहे वो चाइना के विश्वासी। हे प्रभु के विश्वासियों, जाग उठो, आराधना के लिए तैयार हो, प्रचार करो, स्वर्ग में जाना है हमको। My God, Bible में लिखा है कि कैसे वो कंगाल हो गया। जब घर में रोटी मिलती है ना, मम्मी गरम गरम परोठा परोसती है, ले बेटा ले और खा ले, ले बेटा ले और खा ले। लेकिन जब घर के बाहर जब बेटा जाता है ना, तब मम्मी की रोटी की, मम्मी की परोठे की याद आती है। यही हुआ उड़ाऊ पुत्र के साथ। वो आखिरी में क्या खाने लगा? सुअरों की फल्ली, जिससे सुअर फल्लियाँ खा के तृप्त होते थे। पता नहीं कौन सी फल्ली। आजकल जब बीन्स भी कितनी महँगी हो गई ना, सारी सब्जियाँ महँगी हो गई है। जो है अस्सी रुपए किलो, नब्बे रुपए किलो, अभी सौ रुपए का एक पत्ता देना पड़ेगा एक पत, एक किलो सब्जी के लिए। सारी सब्जियाँ कितना। और वो क्या कहते हैं पता है क्या? वो जब उसको मिलना बंद हो गया, अकाल पड़ गया, हालत खराब हो गए, मम्मी की हाथ की गरम गरम परोठा याद आने लगा उसको। वाह, मेरी मम्मी कैसे देती थी। वो क्या कहने लगा कि वो चाहता था कि उन फलियों से जैसे सुअर खाते थे अपना पेट भरे, परंतु उसे कोई कुछ नहीं देता था। वह अपने आपे में आया और कहने लगा, मेरे पिता के पिता के कितने ही मजदूरों को तो भोजन से भी अधिक रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूं। मैं उठकर अब अपने पिता के पास जाऊँगा और उससे कहूँगा, पिताजी मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टि में पाप किया है। अब इस योग्य नहीं रहा कि तेरा पुत्र कहलाऊं, परंतु मुझे एक मजदूर की नाई रख ले रे प्रभु। पापा मुझे कैसे रख लो? एक मजदूर की नाई रख लो रे पापा, प्लीज पापा, I am sorry पापा जी, मुझे माफ करो। लेकिन पापा ने उसे मजदूर की नहीं रख लिया? नहीं, राजकुमार की नहीं। वेरी गुड सिस्टर ने सही कहा, मेरा बेटा है तू, और वो राजकुमार की नहीं रखा। वाह, आज चर्च की कीमत क्या है हम जान नहीं रहे, इसलिए कह रहे सॉरी सॉरी सॉरी, संडे को नहीं आ पाए, उस संडे को नहीं आ पाए, ऐसा नहीं कर पाए, वैसा नहीं कर पाए। प्रभु देख रहा है ये सब बातें, प्रभु नोट कर रहा है, प्रभु ये सारी बातें देख रहा है, ऑब्जर्व कर रहा है। बाइबल में लिखा है कि परमेश्वर की आँखें सारी दुनिया में देखती रहती है और फिरती रहती है, कौन चर्च में जा रहा है और कौन चर्च में नहीं जा रहा है, कौन बेपरवाही कर रहा है और कौन बेपरवाही नहीं कर रहा है, कौन बोझ के साथ चर्च में जा रहा है, आदर के साथ और अपने मन में कुछ भावना रखते हुए चर्च में जा रहा है, और तो कोई, कोई गलत काम के लिए चर्च में जा रहा है। प्रभु क्या कर रहा है? ये सब देख रहा है। बहुत सारे लोग चर्च में क्या के लिए आते हैं? अपने फ्रेंड्स के लिए। मेरी सहेली आएगी ना इसलिए जाऊँगी, इसलिए जाते हैं। मैं गप्पा मारने के लिए मिलेंगे ना, सारे सप्ताह भर गप्पा मारने को मिला ही नहीं, तो इसलिए फिर गप्पा मारने के लिए दोस्तों के साथ जाएँगे। भाई ऋषिकेश में तो कितने गप्पे मारे हमने, अभी तो यहाँ पे तो मिलता ही नहीं। ये पास्टर बड़े कैसे पता नहीं, गप्पे लगाने देते नहीं, कह रहे स्तुति करो स्तुति करो, ऐसे करते पास्टर। तो चाहे चर्च में क्यों आते हैं? गप्पे लगाने के लिए। चर्च में क्यों आते हैं? सुंदर सुंदर कपड़े दिखाने के लिए। मेरे पास ये साड़ी है, मेरे पास ये शर्ट है। चर्च में क्यों जाते हैं? अपने सहेली को मिलके, मिलने के लिए, अपने संबंधों को रखने के लिए। और कुछ कुछ संबंधों में तो परमेश्वर को भी अच्छा नहीं लगता कि क्या सोच के, क्या रख के वह संबंध रख रहे हैं आप। प्रभु देख रहा है। इससे पहले कि डंडा आ जाए, सुधर जाओ, बाज आ जाओ। जो बाज नहीं आएगा उसका बाजा बजेगा। <laughs> बड़ी मुश्किल नहीं, सही बात है, ये बहुत गंभीरता की बात है, ये मजाक की बात नहीं है। बहुत सारे लोग जो है हालेलुया बुरा विचार, विचार रखते हैं, बहुत सारे लोग गलत बातें रखते हैं अपने मनों में, और ये प्रभु को अच्छा नहीं लगता। तो भैया अपना बाजा मत बजवाओ, आप प्रभु का भय मानो, प्रभु का भय मान के चलो।
हम इस कलीसिया में क्यों आए हैं? मैं आपको जानता था क्या पहले? नहीं। आपको जानता था क्या? नहीं। आपको जानता था क्या? नहीं। तो कैसे आ गए? किसके कारण आ गए हम? प्रभु यीशु के कारण हम आए। तो हमारे संबंध भी ऐसे ही रखने चाहिए हम प्रभु यीशु मसीह को बीच में रखते हुए। मेरा संबंध आपके साथ प्रभु यीशु को बीच में रख के करना है। मेरा संबंध आपके साथ प्रभु यीशु को बीच में रख के रखना है। मेरा संबंध आपके साथ प्रभु को बीच में रखना है, फिर वो संबंध रखना है। तब वो पवित्र संबंध रहेंगे, तब वो अच्छे संबंध रहेंगे। नहीं तो शैतान इन संबंधों को बहुत जल्दी अपने हाथों में लेके उसको तोड़ मरोड़ के आपको ऐसा छितरा देगा वो कि फिर से चर्च में आने के लायक नहीं रहेंगे। यह है हकीकत, यह है प्रोफेसी। हम हर एक के साथ चर्च में जब आते हैं, किसी की बुराई ना करें, प्रभु के सन्मुख आए और हम हर एक के संबंध में, हर एक के साथ जो संबंध रखते हैं, प्रभु को बीच में रख के संबंध रखे। वो कहने लगा, प्रभु भोजन से भी अधिक रोटी मेरे नौकरों को मिलती है और मैं यहाँ पे सुअरों की फल्ली खा रहा हूं। कलवरी कलीसिया में कितने सुंदर सुंदर संदेश प्रचार किए जाते हैं। लोग मुझे कहते, पास्टर आपका वो संदेश मुझे बहुत अच्छा लगा, पास्टर आज का वचन के द्वारा तो प्रभु ने मेरे साथ बातचीत करी, पास्टर ये वचन तो मेरे ही लिए था। ऐसे मुझे फोन आते हैं, ऐसे मुझे लोग बात करते हैं, पास्टर ये संदेश बहुत अच्छा था। और मैं धन्यवाद देना चाहता हूं जो आप तारीफ करते हैं प्रभु के वचन की, क्योंकि वो वचन पास्टर प्रदीप का नहीं है, वो प्रभु का वचन है। और आप प्रभु के वचन की तारीफ करते हो, गॉड ब्लेस you. सारी महिमा किसको मिले? प्रभु को मिले। कुछ लोग तो तारीफ भी नहीं करते, कुछ लोग तो बोलते ही नहीं, क्योंकि वचन जो लग गया, वचन जो अंदर से आर पार हो गया, गोली क्या हो गई, आर पार हो गई, यहां से गई वहां से गई। कुछ लोगों के यहां से आता है, यहां से निकल आर पार। इसलिए कौन सा वचन, पिछले संडे कौन सा वचन था? अरे वो आर पार हो गया ना, इधर से इधर चले गया। ऐसा नहीं होने देना जरा। इसलिए बाइबल की, चर्च की तैयारी क्या है? बाइबल, नोटबुक, पेन, गाने की किताब, ये लेके आना है कल। तो यहाँ पे बाइबल में लिखा है कि प्रभु, तो हम कल भोजन के लिए जाने वाले हैं, प्रभु के भवन में भोजन के लिए। जल्दी जल्दी दो तीन वचन पढ़ेंगे, बंद करेंगे। बाइबल में लिखा है कि प्रभु परमेश्वर कहता है कि हम क्या करें पता है? हालेलुया, कि भोजन, प्रभु हमको भोजन खिलाना चाहता है, प्रभु हमको वचन खिलाना चाहता है। प्रभु कहाँ है पता है? प्रभु कहाँ है?
हाँ, दरवाजे के बाहर ही है वो, बहुतों के दरवाजे के बाहर है, बहुतों के अंदर है। मान गए, किसी के अंदर है, किसी के बाहर है। पढ़ी उस वचन को सिस्टर जॉली, प्रकाशित वाक्य तीसरा अध्याय और उसके, अ, उन्नीस और बीस।
मैं जिन जिन से प्रीति रखता हूँ उन सबको उलाहना और ताड़ना देता हूँ, इसलिए सरगर्म हो और मन फिरा। देख, मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ।
देख, मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ।
यदि कोई मेरा शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूँगा और वो मेरे साथ।
प्रभु भोजन को बहुत ज्यादा महत्व देता है प्रियो, आत्मिक भोजन। प्रभु कल आपको भोजन खिलाना चाहता है। बाइबल में एक लड़की को प्रभु मुर्दों में से जिलाता है और कहता है कि इसको कुछ खाने को दो ताकि ये जिंदा रहे। याकूब सो रहा था, याकूब कहा उठ, तुझे बहुत दिन यात्रा करना है, ये भोजन खा ले। प्रभु विश्वासियों के भोजन की बहुत चिंता करता है। मैं यहोशू की किताब हमेशा पढ़ता सुनता रहता हूं, और यहोशू की किताब में प्रभु कहता है उठो, खाना बनाओ, क्योंकि तुम्हें अभी जाना है, तैयार हो जाओ, खाना बनाओ, भोजन के लिए कुछ करो, तुम्हें यात्रा के लिए जाना है। प्रभु हमारे भोजन की चिंता करता है। हालेलुया। ये नाशवान भोजन नहीं, बाइबल में बहुत सुंदर नाशवान भोजन के लिए लिखा है, नाशवान भोजन के लिए परिश्रम ना करो, परंतु उस भोजन के लिए जो अनंत जीवन तक ठहरता है और जिसे मनुष्य का पुत्र तुम्हें देता है, क्योंकि अर्थात परमेश्वर ने उसी पर छाप कर दी है। नाशवान भोजन के लिए चिंता मत करो कि कल कौन सी सब्जी खाए, सारी सब्जियाँ अस्सी रुपए की हो गई है। आप चिंता मत करो, प्रभु खिलाएगा, वो फिर भी खिलाएगा प्रभु, और अच्छा से अच्छा खिलाएगा कलवरी चर्च के लोगों को, क्योंकि प्रभु कहता है कि खाने के लिए चिंता मत करो। हालेलुया। लेकिन प्रभु कहता है कि आत्मिक भोजन के लिए चिंता करो। आत्मिक भोजन, कल आपको आत्मिक भोजन करना है। आज मैंने उपवास रखा है, अभी मैं, अ, मीटिंग के बाद जाके उपवास तोड़ने वाला हूं। आज मैं तैयारी कर रहा हूं कल के भोजन के लिए। मुझे सबको भोजन खिलाना है। मुझे मेरे ऊपर पवित्र आत्मा आ जाए और योग्य वचन में प्रचार करूँ, और हम सब मिलके प्रभु यीशु मसीह वचन खिलाएगा, मुझे भी और आपको भी। हम सब खाना खाने वाले हैं। ताली बजाए प्रभु के लिए हम। Hallelujah, praise the Lord.
बाइबल में प्रभु भोजन के लिए बहुत ज्यादा स्थान देता है। भोजन हम दिन में कितनी बार करते हैं? तीन बार करते हैं। कुछ लोग चार बार करते हैं, कुछ लोग पांच बार करते हैं। जिनके पास पैसे नहीं वो बेचारे एक बार भी नहीं कर पाते। प्रभु का धन्यवाद हो कि हम तीन बार तो कर सकते हैं। कहते हैं ना, मैं जो है किस घर में जाता हूँ, पास्टर कहे सब कुछ चल रहा है, पास्टर भूखे तो उठते हैं लेकिन भूखे सोते नहीं हम। प्रभु खिला के हमें सुलाता है। हालेलुया। तो प्रभु हमारे भोजन की चिंता करता है और हम स्वर्ग में जाएंगे ना तो हम खाते ही रहेंगे, भोज खाते रहेंगे। हालेलुया, प्रेज the Lord. वहां पे जो है कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं रहेगी है, वहां पे भोज में जाएंगे हम। हम पढ़ेंगे उस वचन को, अ, प्रकाशित वाक्य उन्नीस अध्याय और उसके सात वचन, सात, आठ और नौ, न- ये तीन वचन से जॉली कृपया पढ़िए आप।
आओ हम आनंदित और मगन हों और उसकी स्तुति करें, क्योंकि मेमने का ब्याह आ पहुंचा और उसकी पत्नी ने अपने आप को तैयार कर लिया है और उसको शुद्ध और चमकदार महीन मलमल पहनने का अधिकार दिया गया, क्योंकि उस महीन मलमल का अर्थ पवित्र लोगों के धर्म के काम है। और उसने मुझसे कहा, ये लिख कि धन्य वे हैं जो मेमने के ब्याह के भोज में बुलाए गए हैं। फिर उसने मुझसे कहा, ये वचन परमेश्वर के सत्य वचन है। और मैं उसको दंडवत करने के लिए उसके पांवों पर गिरा। उसने मुझसे कहा, देख, ऐसा मत कर, मैं तेरा और तेरे भाइयों का संगी दास हूँ जो यीशु की गवाही देने पर स्थिर है। परमेश्वर ही को दंडवत कर, क्योंकि यीशु की गवाही भविष्यवाणी की आत्मा है।
क्या सुंदर सुंदर वचन है भैया ये भोजन के लिए। और वो क्या कहता है, यूहन्ना क्या कहता है, मेरे पांव मत पड़ रहे भैया, मैं भी तेरे जैसे तेरे भाइयों का संगी दास हूं। मैं कैसा दास हूं, लेकिन वो कहता है जो यीशु की गवाही देने पर स्थिर है। बोलिए मेरे पीछे, मैं तेरा और तेरे भाइयों का संगी दास हूं जो यीशु की गवाही देने पर स्थिर है, जो यीशु की गवाही देने पर स्थिर है। मैं यीशु की गवाही देने के लिए स्थिर हूं। तो आप प्रभु की गवाही देके लोगों को चर्च में लाना है। कल बहुत सारे लोग ऋषिकेश में गए थे, और ऋषिकेश में हम आने के बाद दो दिन के बाद ही क्या हाल हुए वहां पे। दो दिन के बाद ही इतनी बारिश आ गई वहां पे, वहां के रास्ते बंद, वहां पे बहुत बड़ा जो है ये आ रहा है, क्या आ रहा है, बहुत बड़ा जो है बाढ़ आ रही है, वहां पे लोग मर रहे हैं, कुछ ऊपर की जो है चट्टाने खिसक की, कुछ गांव भी, कुछ लोग मर गए। हमारा आश्रम अगर गिर जाता, उसके ऊपर कुछ हो जाता, प्रभु ने जिंदा रखा ना। अरे रखा क्या नहीं रखा? रखा। तो फिर इसलिए रखा ताकि मैं यीशु की गवाही देने पर स्थिर रहूं, इसलिए मुझे रखा। उस ऋषिकेश में मैं मर सकता था, हमारे कलवरी चर्च के लोग मर सकते थे, एक्सीडेंट हो सकता था, हमारे साथ बहुत कुछ हो सकता था, लेकिन प्रभु ने होने नहीं दिया। क्यों? क्योंकि प्रभु को पता था कि ये प्रभु के लोग मेरी गवाही देने के लिए स्थिर रहेंगे। आज आपको प्रभु की गवाही देने के लिए स्थिर रहना है। गवाही देने के लिए स्थिर रहना मतलब क्या करना है? मतलब प्रचार करना है, मतलब ट्रैक्स देना है, मतलब लोगों को चर्च में बुलाना है। अच्छा, वो तो ये तो बात की बात है, लेकिन पहली बात तो देखो, यहाँ पे लिखा है धन्य है वे जो मेमने के ब्याह के भोज में बुलाए गए हैं। मेमने के ब्याह के भोज में बुलाए गए हैं। वाओ, ये मेमने के ब्याह के भोज में कौन जाता है? नेवतारी कौन है? नेवतारी कौन है? आपको पता नहीं नेवतारी कौन है, मैं बताता हूं। हम नेवतारी नहीं है। हो सकता है कोई हो जो सुनने वाले नेवतारी हो। हम प्रभु यीशु की दुल्हन है। लिखा है कि मेमने का ब्याह आ पहुंचा है और उसकी पत्नी ने अपने आप को तैयार कर लिया है और चर्च में आने के लिए तैयारी हो चुकी है। चर्च में आने के लिए तैयारी हो चुकी है। कल सुबह चर्च में आएंगे, हम दुल्हन हैं। लेकिन जो चर्च में लगातार नहीं आएंगे वो यही रहेंगे।
वो पृथ्वी पर ही रहेंगे और हम उठा लिए जाएँगे। जो प्रभु पर विश्वास करते हैं, जो कलीसिया का भाग है, प्रभु यीशु ने कहा मैं अपनी कलीसिया बना रहा हूँ और अधोलोक के फाटक उस प्रबल नहीं हो पाएँगे, वो कलीसिया प्रभु के साथ स्वर्ग में उठा ली जाएगी। हालेलुया। और जो लगातार चर्च के साथ विश्वास योग्य नहीं रहे।